हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे Monthly Current Affairs 2022 में जून के पूरे महीने के Current Affairs के वेरी इंपॉर्टेंट Question Answer. तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, हाल ही में कौन टी ट्वेंटी क्रिकेट में विकेट लेने वाले पहले भारतीय कप्तान बने? तो वह हार्दिक पांड्या। किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में पहली बार रणजी ट्रॉफी का खिताब जीता है? तो वह जीता है पहली बार मध्य प्रदेश ने। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में नीति आयोग के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किए गए? तो उनका नाम है परमेश्वरन अय्यर। कौन व्यक्ति हाल ही में खुफिया ब्यूरो अर्थात आईबी के नए प्रमुख के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो उनका नाम है तपन डेका। कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए प्रमुख के रूप में नियुक्त किए गए? तो नाम है दिनकर गुप्ता। हाल ही में किस देश से संबंधित महिला क्रिकेटर रूमेली धर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया? तो वह है भारत की। हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर्स संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? तो नाम है लिसा स्टालेकर। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 23 जून को मनाते हैं। हाल ही में कौन एनडीए की परीक्षा पास करने वाली भारत की पहली छात्रा बनी है? तो उनका नाम है सनन ढाका। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्र सॉरी किसे संयुक्त राष्ट्र में भारत की अगली स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया? तो नाम है रुचिरा कंबोज। 21 जून 2022 को दुनिया भर में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है? तो वह है आठवां। हाल ही में गुस्तावो पेट्रो किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? कोलंबिया के। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के तट पर दुनिया का सबसे बड़ा पौधा 180 किलोमीटर तक खोजा गया है, जिसका नाम क्या है? तो उसका नाम है पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस। प्रतिवर्ष विश्व शरणार्थी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 20 जून को। हाल ही में किसे भारतीय प्रेस परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई। हाल ही में कौन भारतीय व्यक्ति अमेरिकन टेलीकॉम कंपनी वेरिजोन के नए सीईओ बने हैं? तो उनका नाम है सौम्य नारायण संपत। हाल ही में आईएमडी द्वारा जारी वैश्विक प्रति प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो वह मिला है सैंतीसवां। हाल ही में किन दो शहरों के बीच भारत गौरव योजना के तहत देश की पहली प्राइवेट ट्रेन संचालित की गई? तो वह कोयम्बटूर से शिरडी। हाल ही में केंद्र सरकार ने भारतीय सेना में चार साल हेतु युवाओं की भर्ती करने के लिए कौन सी योजना लॉन्च की? तो वह है अग्निपथ योजना। हाल ही में कौन सिगरेट पर चेतावनी छापने वाला दुनिया का पहला देश बना? तो वह है कनाडा। हाल ही में महान भारतीय व्यक्ति हरिचंद का उनहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया, वह थे तो वह थे धावा के।
हाल ही में किस पुरुष पुरुष क्रिकेटर को मई 2022 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो उनका नाम है एंजेलो मैथ्यूज। कौन सा राज्य हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का विजेता बना है? तो वह है हरियाणा। हाल ही में कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो राहुल श्रीवास्तव, श्री वत्सव सॉरी श्री वत्सव। प्रतिवर्ष विश्व रक्तदाता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो चौदह जून को मनाते हैं। हाल ही में किसे आरबीएल बैंक के नए एमडी एवं सीईओ नियुक्त सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? तो आर सुब्रा आर सुब्रमण्य कुमार को। हाल ही में जानवरों के लिए भारत की पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लॉन्च हुई है, जिसका नाम है एनोकोवैक्स। हाल ही में कौन भांग से प्रतिबंध हटाने वाला पहला एशियाई देश बना? तो वह है थाईलैंड। प्रतिवर्ष विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो 12 जून को मनाते हैं। हाल ही में कौन ड्रोन नीति तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो वह हिमाचल प्रदेश। हाल ही में आरबीआई ने रेपो रेट में पॉइंट फाइव जीरो प्रतिशत की बढ़ोतरी की है, तो अब कुल हो गई है, तो वह हो गई है चार दशमलव नौ जीरो प्रतिशत। हाल ही में मशहूर महिला खिलाड़ी मिताली राज ने किस अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास लेने की घोषणा की? तो वह क्रिकेट से। कौन व्यक्ति हाल ही में अश्वनी भाटिया की जगह एसबीआई के नए प्रबंध निदेशक बने? तो आलोक कुमार चौधरी। प्रतिवर्ष विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? तो आठ जून को मनाते हैं। वैश्विक पर्यावरण प्रदूषण सूचकांक 2022 के 180 देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो 180 बार। कौन व्यक्ति हाल में अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्थान के नए चेयरमैन बनी? तो वह सतीश पाई। हाल ही में बजराम बेगस किस देश के नए राष्ट्रपति बने? अल्बानिया के। प्रतिवर्ष विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो सात जून को मनाते हैं। हाल ही में दिए गए आईफा अवार्ड 2022 में किसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है? तो वह मिला है विक्की कौशल के लिए। हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता? राफेल नडाल ने जीता है। हाल ही में किसे यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की नई प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? तो उनका नाम है ए मणि मेखलाई। प्रतिवर्ष विश्व पर्यावरण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो पाँच जून को। हाल ही में दिल्ली सरकार ने हरिजन शब्द की जगह किस शब्द को काम में लेने का निर्णय लिया? अंबेडकर के लिए। हाल ही में भारत के किस राज्य में दुनिया का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित किया गया? तो वह उत्तराखंड में। हाल ही में किस भारतीय मूल की अमेरिकी छात्रा ने प्रतिष्ठित स्पेलिंग बी प्रतियोगिता 2022 जीती? तो उनका नाम है हरिनी लोगन। कौन व्यक्ति हाल ही में फेसबुक की पेरेंट कंपनी मेटा के नए मुख्य परिचालक अधिकारी बने हैं? तो नाम है जेवियर ओलिवन।
प्रतिवर्ष विश्व साइकिल दिवस जून महीने की किस तारीख को मनाया जाता है? तीन तारीख को। हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व पंडित भजन सोपोरी का चौहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हुआ, वह थे तो वह एक संतूर वादक थे। कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के नए महानिदेशक बने? नाम है राजेश गेरा। हाल ही में दो जून 2022 को भारत के किस राज्य में किस राज्य ने अपना नौवां स्थापना दिवस मनाया है? तो मनाया है तेलंगाना ने। हाल ही में किसे सशस्त्र सीमा बल का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया? तो नाम है एस एल थाउसेन। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व दुग्ध दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो वह एक जून को। हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व कृष्ण कुमार कुन्नथ का तिरपन वर्ष की उम्र में निधन हुआ, वह थे तो वह एक गायक थे। हाल ही में तीस मई 2022 को भारत के किस राज्य का पैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया गया? तो वह गोवा का। प्रति वर्ष विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो इकतीस मई को। प्रतिवर्ष हिंदी पत्रकारिता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? यह भी तीस मई को। हाल ही में किन फिल्मों के मशहूर गायक और अभिनेता सिद्धू मूसेवाला का उनतीस वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो वह थे पंजाबी गायक। किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में आईपीएल 2022 का खिताब जीता है? तो वह जीता है गुजरात टाइटंस ने। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you.